हेलो फ्रेंड, मैं Smriti आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel study with Smriti में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास में आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना योजनाओं के बारे में। और ये नदी नदी घाटी योजनाएँ हैं, ये जो झारखंड से संबंधित हैं। तो ये आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है कि आपके सिलेबस में आपको पढ़ना है बहुउद्देशीय नदी घाटी योजनाओं के बारे में, जिसमें से आपको दो पॉइंट को क्लियर करने हैं, वो है दामोदर नदी घाटी योजना के बारे में और ये दूसरा है स्वर्ण रेखा नदी घाटी परियोजना। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये क्या है बहुउद्देशीय नदी घाटी योजना। तो एक से अधिक उद्देश्यों को लेकर बनाई गई नदी घाटी परियोजना को बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कहते हैं। इसके उद्देश्य एक से अधिक होते हैं। ऐसी परियो, ऐसी नदी घाटी परियोजना जिसके उद्देश्य एक से अधिक हों, तो ऐसी परियोजनाओं को बहु बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कहते हैं। इस परियोजनाओं के अंतर्गत बड़ी बड़ी नदियों पर बांध बनाए जाते हैं। जो बड़ी बड़ी नदियां हैं उसके ऊपर बांध बनाए जाते हैं, जिनसे सिंचाई के साथ साथ बाढ़ नियंत्रण, जल विद्युत उत्पादन, मत्स्य पालन, नौका परिवहन आदि उद्देश्यों को पूरा किया जाता है। और भी विभिन्न उद्देश्य है जिसके बारे में आगे हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये मुख्य उद्देश्य हैं जिनसे, जिनमें है सिंचाई, सिंचाई भी इस नदी घाटी परियोजना, कोई भी नदी घा, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना होती है उसके अंतर्गत सिंचाई आती है, बाढ़ नियंत्रण है, जल विद्युत उत्पादन है, मत्स्य पालन, नौका परिवहन, ये सभी उद्देश्य इसमें रहते हैं, शामिल रहते हैं। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नदी घाटी योजना को आधुनिक भारत का मंदिर या तीर्थ स्थल की संज्ञा दी गई है। आधुनिक भारत का मंदिर या तीर्थ स्थल की संज्ञा दी गई है और ये किसने दी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दी है। किसको? तो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को। तो इससे ऑब्जेक्टिव भी पूछे जाते हैं कि जवाहरलाल नेहरू ने आधुनिक भारत का मंदिर किसे कहा है। तो झारखंड राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं इस प्रकार से हैं। अब हम लोग देखेंगे कि झारखंड के झारखंड में बहु नदी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं के बारे में जो जो आपके सिलेबस में है, जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, मैंने उसी को आज मैं उसी को आज बताऊंगी। उसमें आप लोगों को पढ़ना है दामोदर नदी घाटी परियोजना। यह भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। यह परियोजना 7 जुलाई 1948 ईस्वी में आरंभ हुई। यह परियोजना अमेरिका की सफल रही टेनेसी घाटी परियोजना से प्रेरित होकर बनाई गई थी। तो ऑब्जेक्टिव देखिए, इससे भी निकल के आता है कि ये जो दामोदर नदी घाटी परियोजना है, किस परियोजना से किस परियोजना से ये दामोदर नदी घाटी परियोजना जो है वो प्रेरित है? तो वो है अमेरिका की टेनेसी घाटी परियोजना। ये जो पर, परियोजना थी वो अमेरिका में सफल रही थी और इसी की, इसी से प्रेरित होकर भारत में भी दामोदर नदी घाटी परियोजना की को उसकी शुरुआत की गई। इस परियोजना को चलाने के लिए 1948 ईस्वी में दामोदर घाटी निगम की स्थापना की गई, जिसका मुख्यालय कलकत्ता में स्थापित किया गया है। दामोदर नदी घाटी निगम की स्थापना जो की गई है और इसका मुख्यालय जो है वो कलकत्ता में है। यह परियोजना झारखंड एवं पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। झारखंड और पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है ये। इस परियोजना के अंतर्गत आठ बड़े बाँध, एक अवरोधक, छह जल विद्युत गृह एवं तीन तापीय विद्युत गृह का निर्माण किया गया। इस परियोजना के अंतर्गत आठ बड़े बाँध बनाए गए हैं, एक अवरोधक बनाया गया और छह जल विद्युत गृह का निर्माण किया गया और उसके साथ साथ तीन तापीय विद्युत गृह का भी निर्माण किया गया। छह जल विद्युत गृह का निर्माण और तीन तापीय विद्युत गृह का निर्माण। तो एक बार और मैं आपको बता देती हूँ जिससे आपको याद हो जाएगा। दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत आठ बड़े बाँध बनाए गए, एक अवरोधक बनाया गया, छह जल विद्युत गृह बनाया गया एवं तीन तापीय विद्युत गृह का निर्माण किया गया। अब देखिए दामोदर नदी झारखंड में 290 किलोमीटर तथा बंगाल में 240 किलोमीटर प्रवाहित होती है। इसकी कुल लंबाई जो हो गई वो 530 किलोमीटर की हो गई। बरसात के मौसम में 18,000 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में दामोदर नदी के द्वारा तबाही मच जाती थी। जब दामोदर दामोदर नदी घाटी परियोजना का, का निर्माण जब नहीं हुआ था उसके पहले जब दामोदर घाट दामोदर नदी में जब बाढ़ आती थी उसके कारण 18,000 वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्र था उसमें नदी दामोदर नदी के द्वारा तबाही मच जाती थी। दामोदर नदी में आए बाढ़ के द्वारा काफ़ी जान माल का नुकसान होता था। दामोदर नदी में जब बाढ़ आती थी उसके कारण काफ़ी जान माल का नुकसान होता था। इस बाढ़ से मुक्त होने के लिए सरकार ने दामोदर वैली प्रोजेक्ट की रचना की तथा इसे बहुउद्देशीय योजना बनाकर इसके साथ कई लाभकारी योजनाओं को जोड़ दिया गया। इस योजना के तहत निम्न उद्देश्यों को शामिल किया गया। अब कौन कौन से उद्देश्य उद्देश्य को शामिल किया गया है? जैसे पहला है सिंचाई और भूमि का वैज्ञानिक उपयोग, विद्युत उत्पादन और औद्योगिक विकास, बाढ़ नियंत्रण, चौथा है घरेलू जल व्यवस्था, फिर पांचवा है मछली उद्योग का विकास एवं पर्यटन।
फिर छठे नंबर पे है वन विस्तार, फिर वृक्षारोपण एवं ईंधन का प्रयोग, सातवें नंबर पे है पशुओं के लिए चारा उत्पादन, आठवें पे है अकाल से मुक्ति, नौवें पे है भूमि अपरदन रोकना एवं उसे कृषि योग्य बनाना, भूमि के कटाव को रोकना और उस भूमि को कृषि के योग्य बनाना भी इसी दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत आता है। और संसाधनों का समुचित उपयोग, जो भी संसाधन है उसका समुचित उपयोग करना भी इसके अंतर्गत आता है, इसके उद्देश्यों में है। तो दामोदर नदी के अंतर्गत निम्न बाँध बनाए गए, जिनसे आठ लाख हेक्टेयर में सिंचाई तथा विद्युत गृहों से 1200 मेगावाट विद्युत उत्पादन की योजना है। अब देखिए कौन कौन से बाँध बनाए गए हैं दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत। तो पहले पे आता है तिलैया, ये बराकर नदी पर है, ये नदी होगा, बराकर नदी पर बनाया गया ये बाँध है तिलैया। मैथन है बराकर नदी पर, बाल पहाड़ी है बराकर नदी पर। अब बराकर नदी पर तीन बाँध है, कौन कौन से हैं? तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी। तो बराकर नदी दामोदर की सहायक नदी है, तो तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी। अब पंचेत, अय्यर और बेरमो, ये सभी दामोदर नदी पर बनाए गए बाँध हैं। पंचेत, अय्यर, बेरमो। बोकारो तो बोकारो नदी पर और कोनार बोकारो नदी पर। बोकारो और कोनार जो है वो बोकारो नदी पर, पंचेत, अय्यर, बेरमो है वो दामोदर नदी पर, तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी है बराकर नदी पर। बराकर नदी और बोकारो नदी दामोदर की सहायक नदी है, तो इसी नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत ही इस पर बाँध बनाए गए हैं। तो चलिए हम लोग आज अभी आप लोगों ने जाना दामोदर नदी घाटी परियोजना के बारे में। अब इसके बाद मैं आपको बताने जा रही हूँ स्वर्ण रेखा नदी परियोजना। स्वर्ण रेखा नदी परियोजना के बारे में। तो यह परियोजना उन्नीस सौ बयासी से तिरासी में प्रारंभ की गई थी, जिसका प्रथम चरण पूर्ण हुआ 2003 के 31 अगस्त को। 31 अगस्त को इसका प्रथम चरण पूर्ण हुआ और इसका उद्घाटन हुआ इसी समय 2003 31 अगस्त को ही इसका उद्घाटन हुआ। इस परियोजना का उद्देश्य बहुआयामी था। इसका जो मुख्य उद्देश्य था, तो आप इनके इसके उद्देश्यों में इसके पहले जो मैंने दामोदर घाटी परियोजना के उद्देश्य के बारे में बताया तो वो सभी इसमें भी शामिल होंगे, लेकिन जो इनसे मुख्य उद्देश्य है मैंने यहाँ उसके बारे में बताया कि इसका मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण, भूमि संरक्षण, सिंचाई सुविधा, औद्योगिक जल एवं पेयजल तथा जल विद्युत का उत्पादन है। तो चलिए यह आगे बढ़ते हैं, दूसरे पैराग्राफ में देखते हैं कि यह योजना झारखंड, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। ये यह जो योजना है यह झारखंड, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। इस योजना के द्वारा झारखंड राज्य में एक सौ सत्तर हज़ार हेक्टेयर, उड़ीसा के अंतर्गत नब्बे हज़ार हेक्टेयर तथा बंगाल के अंतर्गत पाँच हज़ार हेक्टेयर सिंचाई की योजना बनाई गई। जिसको आप याद करेंगे कि इस जो स्वर्णरेखा नदी घाटी परियोजना है, इसके अंतर्गत झारखंड राज्य में एक सौ सत्तर हज़ार हेक्टेयर, उड़ीसा के अंतर्गत सब नब्बे हज़ार हेक्टेयर तथा बंगाल के अंतर्गत पाँच हज़ार हेक्टेयर, एक सौ सत्तर, नब्बे और पाँच, झारखंड, उड़ीसा और बंगाल। तो इस सिंचाई की योजना बनाई गई। यह परियोजना वर्ल्ड बैंक की आर्थिक सहायता से चलाई जा रही है। इस परियोजना के अंतर्गत चांडिल, गलुडीह और ईचा बाँध बनाए जाने हैं। तो इन बांधों से दो दशमलव चार लाख हेक्टेयर सिंचाई की योजना है। प्रथम चरण में चांडिल बाई नहर से, इसकी बाई नहर को खोला गया जो प्रथम चरण में अठहत्तर दशमलव पाँच किलोमीटर तक सिंचाई की योजना है, जिसे प्रारंभ किया जा चुका है कब? तो इकतीस अगस्त 2003 को। इकतीस अगस्त 2003 को चांडिल बाँध जो है उसको शुरू शुरू किया गया और इसका जो बायां नहर है उसको खोला गया और इसके अंतर्गत अठहत्तर दशमलव पाँच किलोमीटर की सिंचाई योजना इसके अंतर्गत आती है। तो चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं। इसी योजना के तहत हुंडरू जलप्रपात से 120 मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। इस जो स्वर्णरेखा नदी घाटी परियोजना है, इसके तहत हुंडरू जलप्रपात से 120 मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। यहाँ 60 मेगावाट की दो यूनिटें हैं, 60 मेगावाट की दो यूनिट है इसके अंतर्गत। तो अब आगे हम लोग जानते हैं कि इसके अभी हम लोग स्वर्णरेखा और दामोदर नदी घाटी परियोजना के बारे में पढ़ा। इसके बाद जो का जो टॉपिक है वो है झारखंड के खनिज संसाधन तथा उनका निष्कर्षण और उपयोग। झारखंड के खनिज संसाधन और उनका निष्कर्षण और उपयोग, ये दूसरा इसके बाद के क्लास में मैं इसको बताऊंगी। और इसके बाद मैंने कुछ प्रमुख सवाल हैं उसको मैंने आप लोग जो कमेंट करते हैं और उसमें मुझसे कुछ सवाल को पूछते हैं तो उसके उसके बारे में भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। लेकिन एक बार रिवाइज़ करा देती हूँ ताकि रिवीजन करने से और आपका और भी क्लियर हो जाएगा ये ये टॉपिक, ये पॉइंट इसमें अच्छा कमांड हो जाएगा। तो बहु उद्देश्य नदी घाटी योजना किसे कहते हैं? तो ये ऐसी योजना होती है जिसके उद्देश्य जो होते हैं वो एक से अधिक होते हैं। ऐसी नदी घाटी परियोजना जिसका उद्देश्य एक से अधिक होता है उसको बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कहते हैं। इसके उद्देश्यों में क्या क्या, प्रमुख उद्देश्यों में क्या क्या शामिल होता है? तो इसमें बड़ी नदियों पर बाँध बनाए जाते हैं जिनसे सिंचाई के साथ साथ बाढ़ नियंत्रण, जल विद्युत उत्पादन, मत्स्य पालन, नौका परिवहन आदि उद्देश्यों को पूरा किया जाता है। और इसी को भारत के प्रधानमंत्री ने इसको आधुनिक भारत का मंदिर या तीर्थस्थल की संज्ञा भी दी है। अब झारखंड के कुछ प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जिसके बारे में आप लोगों को पढ़ना है, आपके MAINS के सिलेबस में है, जैसे दामोदर नदी घाटी परियोजना और स्वर्णरेखा नदी घाटी परियोजना के बारे में। तो दामोदर नदी घाटी परियोजना के बारे में मतलब मैं बता रही हूँ कि इस परियोजना की जो शुरुआत हुई थी वो सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस में ही हुई थी और ये भी एक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, इसके भी कई उद्देश्य थे। तो ये जो दामोदर नदी घाटी परियोजना जो थी वो टेनेसी नदी टेनेसी घाटी परियोजना जो है, जो चलाई जा रही थी अमेरिका में और वो सफल थी, तो उसके, उसको ही, उससे ही प्रेरित होकर दामोदर नदी घाटी परियोजना की शुरुआत की गई थी। यह उन्नीस सौ अड़तालीस में शुरुआत हुई थी और मैंने डेट बताया सात जुलाई को। तो और इसका जो दामोदर नदी घाटी परियोजना निगम की जो स्थापना की गई उन्नीस सौ अड़तालीस में, इसका मुख्यालय जो था वो कलकत्ता में है। इस कलकत्ता में ही इसका मुख्यालय उस समय स्थापित किया गया, लेकिन आज भी इसका जो मुख्यालय है वो कलकत्ता में ही है। ये योजना जो है वो झारखंड और पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। ये संयुक्त परियोजना है और इस परियोजना के अंतर्गत आठ बड़े बाँध बनाए गए, एक अवरोधक बनाया गया, छह जल विद्युत गृह बनाए गए और तीन तापीय विद्युत गृह बनाए गए। और दामोदर नदी घाटी की जो योजना है, ये जो लंबाई है झारखंड में 290 किलोमीटर की है और बंगाल में 240 किलोमीटर की है और कुल इसकी लंबाई हो गई 530 किलोमीटर। और बरसात के दिन में दामोदर नदी में जो बाढ़ आती थी उसको कंट्रोल करने के लिए, उस पर नियंत्रण करने के लिए ये परियोजना को लाया गया और इसके द्वारा इसको बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना से जोड़ा गया क्योंकि इसके उद्देश्य ज़्यादा थे। तो उसमें कौन कौन से प्रमुख उद्देश्य थे? जो तो पहला है सिंचाई और भूमि का वैज्ञानिक उपयोग, दूसरा है विद्युत उत्पादन और औद्योगिक विकास, तीसरा है बाढ़ नियंत्रण, चौथा है घरेलू जल व्यवस्था, पांचवा है मछली उद्योग का विकास एवं पर्यटन, छठा है वन विस्तार, वृक्षारोपण एवं ईंधन का प्रयोग, सातवां है पशुओं के लिए चारा उत्पादन, आठवां है अकाल से मुक्ति, नौवां है भूमि अपरदन को रोकना तथा उसे कृषि योग्य बनाना, दसवां है संसाधनों का समुचित उपयोग। और इस प्रकार आप लोगों ने इसका उद्देश्य को जाना। और दामोदर नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत आठ बाँध बनाए गए, वो तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी, पंचेत, अय्यर, बेरमो, बोकारो और कोनार। तो इसमें तिलैया, मैथन, बाल पहाड़ी है बराकर नदी पर, पंचेत, अय्यर, बेरमो ये दामोदर नदी पर, बोकारो और कोनार जो है वो बोकारो नदी पर। स्वर्ण रेखा नदी घाटी परियोजना की जो शुरुआत हुई थी वो उन्नीस सौ बयासी और तिरासी में हुई थी और इसका जो प्रथम चरण को जो शुरुआत हुई इसका उद्घाटन हुआ 203 से 203 ईस्वी में और 31 अगस्त को हुआ था। और इसका भी प्रमुख उद्देश्य जो था वो बाढ़ नियंत्रण, भूमि संरक्षण, सिंचाई सुविधा, औद्योगिक जल एवं पेयजल तथा जल विद्युत का उत्पादन था। और यह योजना जो थी वो झारखंड, उड़ीसा और बंगाल की संयुक्त परियोजना थी। और इसके बाद इस, इन परियोजनाओं के अंतर्गत झारखंड राज्य में एक सौ सत्तर हज़ार हेक्टेयर, उड़ीसा के अंतर्गत नब्बे हज़ार हेक्टेयर तथा बंगाल के अंतर्गत पाँच हज़ार हेक्टेयर की सिंचाई की योजना बनाई गई।
और ये जो परियोजना है वो वर्ल्ड बैंक की सहायता से चलाई जा रही है। और इस योजना के तहत हुंडरू जलप्रपात से 120 मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है और यहाँ 60 मेगावाट की दो यूनिटें हैं। तो हुंडरू जलप्रपात की जो योजना है वो भी स्वर्णरेखा नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत ही आती है और इसके द्वारा 120 मेगावाट जल विद्युत का उत्पादन किया जा रहा है। इस प्रकार आप लोगों ने स्वर्णरेखा नदी घाटी और और दामोदर नदी घाटी परियोजना के बारे में जाना और उसको याद भी किया मेरे साथ साथ। तो चलिए अब कुछ मैं इम्पोर्टेंट जो प्रश्न जो आपसे आपने पूछा कमेंट के माध्यम से तो उसके, उस पर हम थोड़ा प्रकाश डालते हैं और उसके बारे में बताते हैं। जैसे एक आज मैं, आज का ही ये सवाल है, आज मुझे किसी आनंद किस्कू जी ने कमेंट किया और उन्हें, उन्होंने मुझसे दो प्रश्न पूछे, तो आप निश्चिंत रहिए किस्कू जी, आप इस प्रश्न का उत्तर मैं ज़रूर दूंगी। और आप मुझे सिर्फ एक एक और बात बताइएगा, इस, इस प्रश्न का उत्तर मैं लॉन्ग आंसर की तरह दूँ या फिर आपको शॉर्ट आंसर में दूँ, तो आप इसको, इसको क्लियर कर दीजिएगा, फिर मुझे इसका उत्तर देने में मुझे आसानी होगी। तो चलिए देखते हैं आपका प्रश्न क्या था। तो संथाल विद्रोह को स्वतंत्रता संग्राम का पहला विद्रोह क्यों नहीं माना जाता है? हम अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को ही पहला क्यों मानते हैं? तो इससे आपको इससे एक लॉन्ग उत्तर भी इसका तैयार हो जाएगा कि संथाल विद्रोह को स्वतंत्रता संग्राम का पहला विद्रोह क्यों नहीं माना जाता है। और संथाल विद्रोह एक जनजातीय विद्रोह है, लेकिन ये इसका जो व्यापक तरीके से इसका जो इसका प्रचार प्रसार हुआ या फिर इसका प्रभाव जो था वो काफ़ी व्यापक पड़ा, तो इसके कारण ये संथाल विद्रोह की संथाल विद्रोह का महत्व जो है वो झारखंड के इतिहास में का और पूरे भारत के इतिहास में इसका भी एक महत्वपूर्ण स्थान है। लेकिन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की जो का विद्रोह था या क्रांति थी, तो इससे पहला ही इस, इसी को ही पहला स्वतंत्रता संग्राम ही क्यों कहा जाता है, तो इसका उत्तर मैं आपको अवश्य दूंगी, आप निश्चिंत रहिए। चलिए आपका दूसरा प्रश्न है, अधिकांश इतिहासकार अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के बाद जनजातीय विद्रोह का उल्लेख करते हैं, ऐसा क्यों? कृपा कर इस पर प्रकाश डालें। तो मुझे जहाँ तक पता है कि जनजातीय विद्रोह को दो भागों में बांट के पढ़ा जाता है। एक जनजातीय विद्रोह ऐसा जो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के पहले हुआ था और दूसरा जनजातीय विद्रोह जो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद में हुआ था। तो आपको दो तरीके से जनजातीय विद्रोह को पढ़ना है, जो एक पहले हुआ और अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के पहले का हुआ जनजातीय विद्रोह और दूसरा अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के बाद का हुआ जनजातीय विद्रोह। तो इसको भी, इसको भी मैं आपको बताऊंगी और ज़रूर एक, एक क्लास जो होगा मेरा पूरा एक दिन का, वो इन्हीं दो प्रश्नों पर होगा। मुझे बहुत अच्छा लगा और आपने बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा। तो चलिए आपका ये एक दूसरा सवाल है नीना वर्मा जी का। तो उन्होंने कहा है, सवाल क्या एक सजेशन है मेरे लिए और मुझे बहुत अच्छा लगता है और आपके सजेशन को ही मैं फॉलो करते करते यहाँ तक आई हूँ और मैं आगे भी बढ़ूँगी, क्योंकि आपका जो डिमांड होता है वही मुझे मार्ग दिखाता है, आपकी जो मांग होती है, आपकी जो ज़रूरत होती है, वही मेरा उद्देश्य, वही मेरा उद्देश्य है, उसी उसी ज़रूरतों को पूरा करना ही मेरा उद्देश्य है और वो वो मुझे मार्ग दिखाता है अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने का। तो नीना वर्मा जी, आपने जो कहा कि सप्ताह में अलग अलग दिन अलग अलग विषय आप पढ़ाएँ और एक दिन में दो विषय को लेके चलें, मैंने भी ये सोच रखा कि एक दिन में मैं दो विषय को लेके चलूँगी। तो कल मेरा मोबाइल आया, मेरा डिलीवर हुआ और मुझे मेरे पास अब पर्याप्त साधन उपलब्ध है कि मैं एक दिन में दो वीडियो बना सकूँ। <clears throat> थोड़ा सा थोड़ा अभी फेस्टिवल का समय है तो आपके पास भी उतना समय नहीं होगा कि आप एक दिन में दो वीडियोस पढ़ पाएँ। तो फ़िलहाल त्यौहार का समय जैसे ही ख़त्म होगा तो मैं आपको दो दो वीडियो एक दिन में प्रोवाइड कराना शुरू कर दूँगी और एक दिन में ज्योग्राफी और इतिहास विषय को लेकर चलूँगी और हिंदी का जो सब विषय होगा उसे मैं अल्टरनेट करके उसे भी मैं आपको हिंदी के भी तो हिंदी भाषा और साहित्य के जो भी मेरे स्टूडेंट हैं वो आप उदास ना हो, मैं उसे भी कंटिन्यू करूँगी और उसको अल्टरनेट करके मैं पढ़ाऊँगी और रोज़ मैं ज्योग्राफी और इतिहास के विषय को लेकर चलूँगी। मेरा उद्देश्य ये नहीं है कि मैं अधिक से अधिक सब्सक्राइबर को अपने साथ जोड़ूँ या अधिक से अधिक लाइक्स या व्यूज़ आए। मैं ये चाहती हूँ कि जो भी ज़रूरतमंद स्टूडेंट है, जो हिंदी भाषा को अपना माध्यम लेके एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो उनको उनका मैं सब पूरी तरह से सहयोग करना चाहती हूँ और उन उनकी उन वो जो दूर दराज क्षेत्र में जो भी स्टूडेंट जो भी छात्र रह रहे हैं, उनकी उन्हें भी पर्याप्त सहायता मैं कर सकूँ, तो यही मेरे वीडियो बनाने का प्रमुख उद्देश्य है। और आपके आपके जो सजेशन होते हैं उसे भी मैं फॉलो करती हूँ और आपके प्रश्न का उत्तर भी देना मेरा प्रमुख उद्देश्य है। तो इस प्रकार मेरा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, लेते हैं आपसे विदा। धन्यवाद।